खापरखेड़ा मुख्य बाजार में nagpur जिला सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक के सामने संजू पोहावाले दुकान के पीछे गुरुवार रात करीब पौने बारह बजे एक वृद्ध व्यक्ति की लकड़ी से पीट पीट कर निर्मम हत्या कर दी। इसके इलाके में काफी हड़कंप मचा हुआ है। प्राप्त जानकारी के अनुसार महेंद्र गोपालराव सोमकुंवर, जिनकी उम्र तिरपन वर्ष, वार्ड क्रमांक चार, भीमनगर खापरखेड़ा, ऐसा मृतक का नाम बताया जा रहा है, जबकि शुभम फागुलाल उइके उम्र उनतीस वर्ष निवासी मुक्काम पोस्ट वार्ड क्रमांक दो लाल चौक सिल्लेवाड़ा, ऐसा आरोपी का नाम बताया जा रहा है। घटना करीब आधी रात की है और किसी अज्ञात व्यक्ति ने डायल 112 पर फोन कर बताया कि संजू मामा पोहेवाले की दुकान के सामने दोनों के बीच लकड़ी के डंडों से मारपीट होने की जानकारी है। उक्त सूचना खापरखेड़ा पुलिस को मिली। इसके पश्चात खापरखेड़ा पुलिस चंद मिनटों में तुरंत मौके पर पहुंची। इस समय वृद्ध इसम का मौके पर घायल और खून से लथपथ पड़ा देखा। तुरंत घायल को नजदीकी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र चिचोली ले जाया गया, लेकिन घायल की स्थिति चिंताजनक होने के कारण चिचोली पीएचसी के डॉक्टर ने उसे इलाज के लिए मेयो हॉस्पिटल nagpur में स्थानांतरित कर दिया। हालांकि जब घायल को एम्बुलेंस में ले जाया जा रहा था तो अनुमान है कि रास्ते में ही उसकी मौत हो गई होगी और इसी बीच मेयो अस्पताल के डॉक्टरों ने जांच के बाद घायल बुजुर्ग को मृत घोषित कर दिया। खापरखेड़ा पुलिस ने घटना का पंचनामा किया और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। फिरियादी मोहम्मद नौशाद वल्द मोहम्मद शहीद, वार्ड क्रमांक चार, अंसार नगर चनकापुर, इनकी मौखिक रिपोर्ट के आधार पर खापरखेड़ा पुलिस ने आरोपी के खिलाफ धारा 302 के तहत मामला दर्ज कर लिया है। घटना के आगे की जांच एपीआई दीपक कांकरेडवार कर रहे हैं और आरोपी की तलाश के लिए प्रभारी थानेदार दीपक कांकरेडवार, दीपक रेवतकर, कैलाश पवार, संदीप वाघमारे वाहन चालक आदि पुलिस टीम शामिल थी। खापरखेड़ा थाना क्षेत्र में हुई हत्या की सूचना मिलने के बाद पुलिस ने बिना देर किए मौके पर पहुंच गई। तब तक आरोपी मौके से भाग गया था। आरोपी की तलाश प्रभारी थानेदार पुलिस ने कुछ ही देर में आरोपी का पता लगा लिया और आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। कई बार हत्या जैसी घटनाओं में आरोपी को पकड़ने में काफी मशक्कत करनी पड़ती है, लेकिन पुलिस ने कुछ ही देर में आरोपी का पता लगा लिया और उसे गिरफ्तार कर लिया। इस मामले में पुलिस की सराहनीय कामगिरी देखने को मिली। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार मृतक बेवारस रहते हुए रात में कहीं भी सो जाता था और कहीं पर भी खाना खा लेता था और आरोपी और मृतक इनमें पिछले तीन चार दिनों से विवाद शुरू था। घटना के दिन दोनों शराब पीकर थे। बिरयानी के विवाद में मृतक ने आरोपी को गाली गलौज करने पर गुस्से को क्रोध में लेते आरोपी ने लकड़ी के डंडे से मारपीट की, जिसमें वृद्ध की हत्या हो गई। मृतक रात को रेलवे चौकी बाजार में फल फ्रूट की दुकान में काम करता था एवं मुख्य मार्ग माता मंदिर क्षेत्र में जहां भी जगह मिली सो जाता था। आरोपी रात में घटनास्थल के सामने the Nagpur district central cooperative bank के सामने चौकीदारी गार्ड का काम और दिन में अन्ना मोड़ स्थित एक होटल का काम करता है। मृतक मूल रूप से कामठी का रहने वाला था और खापरखेड़ा में अपने रिश्तेदारों के सहारे पत्नी और बच्चों के साथ रहता था, लेकिन पाँच छह साल पहले पति पत्नी में विवाह चल रहा था। इसी कारणवश मृतक ने घर छोड़ दिया, जिससे वह बेघर होकर कहीं पर भी सोना और कहीं पर भी खाना खाता था, जिसके कारण वह बेसहारा हो गया था। INBCN NEWS चैनल के लिए खापरखेड़ा से दिलीप गजबे की रिपोर्ट।